आज है संडे और संडे कमेंट बॉक्स में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे हमेशा की तरह आज भी जो टॉपिक होगा वो delivery room का टॉपिक होगा, लेकिन थोड़ी सी ये चेंजेस रहेगी इस वीडियो के अंदर कि जो भी स्टोरी इसमें बताई जाएगी वो मेरी सब्सक्राइबर की स्टोरी होगी जो मुझ तक पहुंची है। अगेन मैं आप तक शेयर करने की कोशिश कर रही हूँ। ये वीडियो बहुत ही नॉलेज वाली वीडियो है। मेरी सब्सक्राइबर के साथ delivery room me kya kya हुआ उस बारे में भी चर्चा किया जाएगा। मोस्टली फोकस किया जाएगा, जैसे कि सभी प्रेग्नेंट महिलाओं को एक ही चीज़ का डर रहता है और वो डर रहता है कि डिलीवरी होते समय कितना दर्द होता है और साथ ही साथ किन महिलाओं को निचले हिस्से में चीरा लगाया जाता है और चीरा लगने के बाद उसकी सिलाई की जाती है, इसके बीच कितना दर्द होता है। इन सारे टॉपिक के ऊपर ओवरऑल मैं चर्चा करूंगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Again welcome to Sunday comment box. मैं हूं श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। देखिए, delivery room का जो समय होता है ये सभी का मैं गॉड से प्रे करूंगी कि वो 36 वीक के बाद ही आए, क्योंकि 36 वीक के बाद ही जब लेबर पेन आता है माँ और बच्चा दोनों बिल्कुल स्वस्थ होते हैं। अब यहाँ पे बात किया जाता है कि जब delivery room में आप जाते हो उसके बाद क्या किया जाता है, कितना दर्द होता है। देखिए, आपके दर्द को बढ़ाने के लिए जो डॉक्टर्स होती हैं वो इंजेक्शन लगाती हैं। जितना ज़्यादा दर्द बढ़ेगा, दर्द पिक पॉइंट पर रहेगा, उसी टाइम आपके जो बच्चेदानी का मुंह होता है वो 10 सेंटीमीटर ओपन होता है। बिना दर्द के, जैसे आप लोगों ने किसी से बोलचाल की भाषा में सुनी होगी कि बिना दर्द के बच्चा नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि दर्द होता है तभी आपका सर्विक्स खुलता है और जब सर्विक्स खुलेगा तभी बच्चा होगा। इसलिए डायरेक्ट कनेक्ट किया जाता है कि बिना दर्द के बच्चे नहीं होते हैं। किसी को दर्द कम होता है, किसी को दर्द ज़्यादा होता है। कोई दर्द को ज़्यादा एक्सप्लेन करता है, इतना बड़ा एक्सप्लेन करता है, कोई दर्द को इतना छोटा एक्सप्लेन करता है। अब है कि दर्द कितना होता है, अगर मेडिकल साइंस की माने तो 57 डेल के बराबर दर्द होता है। जब भी किसी नॉर्मल इंसान की 20 हड्डियां एक साथ टूटती हैं उतना दर्द होता है नॉर्मल डिलीवरी के अंदर। अब देखिए, हर किसी को ज़्यादा नहीं होता है, किसी किसी को कम। जैसे मुझे सिर्फ साढ़े तीन घंटे तक दर्द हुआ, लेकिन वो साढ़े तीन घंटे हुआ, किसी किसी को 24 घंटे तक दर्द होता। तो जिन महिलाओं की डिलीवरी में लंबा समय लगता है उनको ज़्यादा दर्द होता है, और जिनकी डिलीवरी कम समय के अंदर हो जाती है उनको कम दर्द होता है। तो आप बहुत ही एक्टिव रहें, टहलती रहें, आपकी डिलीवरी बहुत कम समय के अंदर हो जाएगी। अब है चीरा के ऊपर बात करते हैं। मेरी एक सब्सक्राइबर का साफ साफ से कंफर्मेशन आया कि जब वो delivery room में गई, बच्चे का सर बाहर आ रहा था और उनकी सासू माँ ने डायरेक्टली डॉक्टर को बोल दिया था कि चीरा नहीं लगना चाहिए।
चाहे जो हो जाए। तो इस केस में डॉक्टर ने एक बात की कि देखिए डॉक्टर उनको डायरेक्ट delivery room में ले गई और उन्होंने बोला अब बच्चे का सर बाहर नहीं निकल रहा है, वो अब हम क्या करें, क्या आप निकाल देंगे बच्चे का सर बाहर? क्योंकि कुछ लोग ऐसे ज़िद्दी होते हैं, चीरा नहीं लगवाना चाहते हैं। तो जो मेरी सब्सक्राइबर है उनको वो तो किसी होश हवास में नहीं थी, ना ही किसी डिसीजन लेने के कंडीशन में थी, वो डिलीवरी टेबल पे लेटी हुई थी। लेकिन फाइनली उनकी सासू माँ को जब ये चीज़ें समझ आई कि बच्चा बाहर नहीं आ रहा है और बच्चा अटक सा गया है, इस केस में उन्होंने भी बाद में कंफर्मेशन दी, ठीक है चीरा लगाइए। तो उनकी आंखों के सामने में ही चीरा लगाया गया और बच्चे को बहुत आसानी से बाहर निकाला गया। तो कई बार ये चीज़ें होती हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि चीरा नहीं लगाना चाहिए, इतना दर्द होता है, लेकिन चीरा लगाने के पीछे एक ही कारण है। देखिए बच्चा जो है, जो आपका सर्विक्स है 10 सेंटीमीटर, वहाँ तक बच्चे की सर आ चुकी होती है, उसके बाद सर बाहर नहीं आता है। इस केस में बच्चे का ये जो सर होता है वो अटक सा जाता है उस केस में, उस रास्ते में, जिससे क्या होता है बच्चे की सर की बहुत सारी नसें जो होती है वो दबी रहती है कुछ देर तक। अब बताइए वो नसें कुछ ज़्यादा ही देर तक दबी रहे, बच्चा अजीब सी सिचुएशन में आ जाता है, तो उससे बच्चे के माइंड के ऊपर या कोई नसें दब सकती है। इस कारण ही डॉक्टर्स जो होते हैं वो चीरा लगाते हैं। और अगर आप मेरा विश्वास करती हैं तो ये आप जान सकती हैं कि जिस टाइम आप लेबर पेन में रहती हैं उस टाइम चीरा लगाने पे आपको दर्द नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपको लेबर पेन का दर्द ज़्यादा होता है, इसलिए चीरा लगाते टाइम चीरे का दर्द आपको नहीं समझ में आएगा। वहीं फिर डिलीवरी हो जाती है, प्लेसेंटा बाहर निकल जाता है, उसके बाद जब उन टाकों की सिलाई की जाती है और बिना सुन किए उस समय दर्द होता है, क्योंकि उस टाइम तक डिलीवरी हो चुकी होती है, बच्चा बाहर लेटा हुआ रहता है। अब है कि इस केस में आप सुन करवा सकती हैं जिससे आपको बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा और उन टाकों की सिलाई हो जाएगी और टाँके जो होते हैं पंद्रह से बीस दिन में बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। मेरी बात किया जाए तो ना मुझसे पूछा गया कि चीरा लगाया जाए या नहीं लगाया जाए, ना ही मुझसे पूछा गया कि टाकों की सिलाई की जाए। मैंने जस्ट अपनी आंखों से सिलाई करते टाइम मैंने देख लिया कि आप ये क्या कर रही हैं। मुझे उस समय में बहुत ज़्यादा डर लगा था, तो मुझे जो है वो सुन नहीं किया गया था, ना ही मुझे इस चीज़ का आइडिया था कि सुन भी किया जाता है। आज अलग बात है, आज बहुत सारी महिलाएं जो होती है यूट्यूब पे अपनी प्रेगनेंसी की जर्नी को शेयर करती हैं, अपने स्टोरी को बताती हैं, मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर मुझ तक बातों को पहुंचाती है, तब हमें पता चलता है कि नहीं उस एरिया को सुन भी किया जाता है। मेरी पहली प्रेगनेंसी थी, मुझे कोई आइडिया नहीं था और इस केस में टाँकों की सिलाई के समय मुझे दर्द हुआ था। तो अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग स्टोरी सभी के साथ होती है, लेकिन मैं आ, मेरी जो सब्सक्राइबर है उनकी जो सासू माँ है उनको मैं ये थैंक्स कहना चाहूँगी इस वीडियो के थ्रू, क्योंकि आ, उन्होंने थोड़ी सी बात को समझी दूसरे जनरेशन की होने के बावजूद भी, क्योंकि चीज़ों को समझना चाहिए और समय रहते चीरा लगवाकर नॉर्मल डिलीवरी के अंदर बच्चे को बाहर निकलवाना चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलती हूँ फिर अगले संडे कमेंट बॉक्स में आप सभी के सवालों का जवाब देने के लिए। चलिए तब तक देखते रहिए Prime Mom. Thanks for watching, bye bye and take care.